नमस्कार दोस्तों, नेक्स्ट नाइन लाइफ देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ प्रग्या सिंग्ग, बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमरे आज के इस खास वीडियो में, आज के इस वीडियो में बात करेंगे सोनाली फोगाट के केस की, बता दे सोनाली फोग टीम ने करीब 10 घंटों तक चानबीन की, इस दोरान सी बी आई की टीम को कई फिंगर प्रिंट्स भी मिले हैं, जिनकी अब चानबीन, जिनकी तलाश और यहां पर उनकी जाच कर रही है फोरेंसिक की वो टीम जो उस वक्त ग्रैंड लियोनी रिसॉर्ट पहुँची थी, द उस हॉस्पिटल के डॉक्टर्स की टीम के पास जिन्होंने सुनाली फोगाट के निधन की घोशना की थी, इसे के साथ सी बी आई की टीम उन डॉक्टर्स से भी पूछताच करेगी जिन्होंने सुनाली फोगाट का पोस्ट मॉटम किया है, आप सभी को याद होगा कि एक ट पहली बार देखा तो उनके पूरी तरह से होश उड़ गए उन्होंने बताया कि सुनारी फोगाट के शरीर पर 46 चोटों के निशान थे जो किसी एक सक्ष के लिए कर पाना मुश्किल है तो एक बात तो साफ है कि इस साज़िश में कई लोग यहां पर शामिल है अब देखने बात यह होगी कि जब CBI उनसे पूछताच करती है तो क्या यहां पर पोस्ट मॉटम करने वाले डॉक्तर्स की टीम का बयान मैच कर पाता है उस बयान से जो उन्होंने गोवा पुलिस को स्टेटमेंट दिया है अब देखने वाली बात तो यही होगी कि क्या अब इस पूरे केस में पोस्ट मॉटम करने वाले टीम भी फस्ती हुई दिखाई देगी क्योंकि पहले ही इस केस में ग्रेंड लियोनी रिजॉर्ट का स्टाफ फस्ट चुका है क्योंकि यहां पर जो चटे सक्ष के फिंगर प्रिंट्स पाए गए है उसके बारे में स्टाफ को कोई जानक कारी नहीं है देखने वाली बात होगी कि जब यह कई खुलासे होते हैं तो अखिरकार इस चटे जो चेहरा यहां पर जिसका परदाफाश अब CBI करने वाली है क्या यह चटा सक्ष सोनाली फोगाज की परसनल लाइफ से जुड़ा हुआ है या फिर पॉलिटिकल लाइफ से बने रहें नेक्स नाइन लाइफ के साथ और वीडियो अगर पसंद आए तो इससे लाइक जरूर करें नमस्कार